हेलो एवरीवन, समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी प्रैक्टिस सेट की इस कड़ी में आज हम आप सभी के लिए राज्य व्यवस्था से संवैधानिक संशोधन पर आधारित प्रैक्टिस सेट लेकर आए हैं। अच्छे प्रश्न हैं, अच्छी तैयारी कर लीजिए। पहला प्रश्न है, भारतीय संविधान के संशोधनों से संबंधित कौन सा मिलान गलत है? एक तरफ संशोधन है और एक तरफ वर्ष है, तो कौन सा मिलान गलत है? पहला संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन बिल्कुल सही है। सातवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ चौवन ये गलत है। इक्कीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ बिल्कुल सही है। बावनवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पचासी बिल्कुल सही। सा तो हमारा ऑप्शन हुआ, आंसर हुआ बी। सातवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन में आया था। इसके तहत राज्यों की चार श्रेणियों को समाप्त करके चौदह राज्य और छः केंद्र शासित राज्य बनाए गए थे। ओके, अगला प्रश्न है दूसरा, संविधान संशोधन का प्रावधान किस अनुच्छेद में दिया गया है? बहुत अच्छा प्रश्न है। ऑप्शन देखते हैं, अनुच्छेद 360, 368, 370, 395। तो संविधान संशोधन का प्रावधान किस अनुच्छेद में दिया गया है? अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ। ठीक है, तीन सौ अड़सठ में संविधान संशोधन के बारे में उल्लेख मिलता है। तीसरा प्रश्न है, संविधान संशोधन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? संविधान संशोधन के बारे में इन कथनों में से कौन सा गलत है? पहला देखिए ऑप्शन नंबर ए, संविधान संशोधन का आरंभ सदन के किसी भी सदन में किया जा सकता है, संसद के किसी भी सदन में किया जा सकता है, तो ये बात बिल्कुल सही है। संविधान संशोधन विधेयक के लिए राष्ट्रपति की पूर्व स्वीकृति आवश्यक नहीं है, ये बात ही बिल्कुल सही है। संविधान संशोधन के मुद्दे पर दोनों सदनों में असहमत होने पर संयुक्त बैठक का प्रावधान है, बिल्कुल गलत। संविधान संशोधन विधेयक को दोनों सदनों में विशेष बहुमत से पारित होना अनिवार्य है, बिल्कुल सही। तो ए, बी और डी सही हैं, सी गलत है। संविधान संशोधन के मुद्दे पर संयुक्त बैठक का प्रावधान नहीं है। ओके, संयुक्त बैठक का प्रावधान संविधान संशोधन के मुद्दे पर बिल्कुल नहीं है। प्रश्न संख्या चार है, निम्नलिखित में से कौन सा उपबंध संविधान के साधारण बहुमत द्वारा संशोधित किया जा सकता है? साधारण बहुमत द्वारा किसे संशोधित किया जा सकता है? नए राज्यों का गठन एवं प्रवेश, हाँ बिल्कुल किया जा सकता है। राजभाषा का प्रयोग बिल्कुल किया जा सकता है। केंद्र शासित प्रदेश से संबंधित प्रावधान बिल्कुल। राष्ट्रपति का चुनाव एवं प्रक्रिया बिल्कुल नहीं। राष्ट्रपति के जो चुनाव की प्रक्रिया आप लोग जानते हैं, एकल संक्रमणीय मत पद्धति द्वारा होता है, उसकी जो प्रक्रिया होती है उसको आप साधारण बहुमत द्वारा नहीं बदल सकते हैं। इसे बदलने के लिए, इसमें संशोधन करने के लिए विशेष बहुमत प्लस आधे से अधिक राज्यों की सहमति जरूर जरूरत पड़ेगी। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी गलत है।
बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा कौन सा भाग संशोधित नहीं किया गया? यानी चा, ये चार ऑप्शन हैं, इन चार में से ऐसा कौन है उपबंध जिसे उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा नहीं संशोधित किया गया? तीन नीति निर्देशक तत्व जोड़े गए, बिल्कुल जोड़े गए थे। इसके तहत तीन नीति निर्देशक तत्व जोड़े गए थे, समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता और उद्योगों के प्रबंधन में कामगारों का भाग लेना, ठीक है, पर्यावरण संरक्षण, संवर्धन, वन एवं वन्यजीवों की रक्षा, ये तीन प्रावधान जोड़े गए थे। ठीक है, पाँच विषयों को राज्य सूची से समवर्ती सूची में स्थानांतरित किया गया था, ये भी बिल्कुल सही है। पाँच विषय कौन थे? शिक्षा था, वन था, वन्य जीवों एवं पक्षियों का संरक्षण था, नाप तौल था और न्याय प्रशासन और उच्चतम न्यायालय के अलावा सभी न्यायालयों का गठन। ये पाँच चीज़ों को राज्य सूची से समवर्ती सूची में स्थानांतरित किया गया। प्रस्तावना में तीन नए शब्द जोड़े गए, बिल्कुल सही। समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता, तीन शब्द जोड़े गए। राष्ट्रीय आपातकाल में आंतरिक अशांति की जगह सशस्त्र विद्रोह शब्द रखा गया, ये बिल्कुल गलत है। ये बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा नहीं, ये चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा किया गया था। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हमारा गलत है पाँचवें प्रश्न में। अगला प्रश्न है, छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम 2000 द्वारा कौन एक संशोधन नहीं किया गया? हम लोग जानते हैं छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम 2002 में लाया गया था। ये शिक्षा के लिए बहुत प्रसिद्ध है। तो इसमें क्या था? ए, छः से चौदह वर्ष तक के बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा, बिल्कुल सही है। माता पिता का कर्तव्य होगा कि वह अपने छः से चौदह वर्ष के बच्चों की शिक्षा दिलवाएँ, बिल्कुल सही। एक ग्यारहवां कर्तव्य जोड़ा गया था। राज्यों को वर्ष चौदह को चौदह वर्ष की आयु के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा का अनिवार्य शिक्षा देने का उपबंध, बिल्कुल सही, ये भी जोड़ा गया था। लोकसभा का कार्यकाल पाँच से छः वर्ष किया गया, बिल्कुल गलत। लोकसभा का कार्यकाल पाँच से छः वर्ष किया गया था बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। ठीक है, बाकी तीनों सही हैं। सातवां प्रश्न है, इकहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे द्वारा निम्नलिखित में से कौन सी भाषा आठवीं अनुसूची में नहीं जोड़ी गई? ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, सबसे फेवरेट प्रश्नों में से एक है ये यूपीपीएससी के। तो इकहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा उन्नीस सौ बानवे में इन चार ऑप्शन में से एक कौन सी भाषा जो नहीं जोड़ी गई थी? तो नेपाली जोड़ी गई थी, मणिपुरी जोड़ी गई थी और कोंकणी। तो इसको आप शॉर्ट में ऐसे याद कर सकते हैं, को नेम, को नेम, कोंकणी, नेपाली, मणिपुरी जोड़ी गई थी, मैथिली नहीं जोड़ी गई थी। तो हमारा आंसर क्या है? मैथिली। इकहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा मैथिली नहीं जोड़ी गई थी। ठीक है, अगला प्रश्न, केंद्र शासित राज्य दिल्ली को विशेष राज्य का दर्जा दर्जा प्रदान किया गया है किस संविधान संशोधन द्वारा? तो दिल्ली को जो विशेष राज्य का दर्जा जो दिया गया है वो दिया गया है आपका उनहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा, ठीक है, उनहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा, ऑप्शन नंबर सी द्वारा, ये बिल्कुल सही है, ठीक है। उसी के तहत दिल्ली में विधानसभा बनाई गई थी। नौवां प्रश्न है, कौन सा मिलान गलत है? एक सौ एकवां संविधान संशोधन जीएसटी से संबंधित है, बिल्कुल सही। एक सौ दोवां संविधान संशोधन राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग से सही संबंधित है, बिल्कुल सही। एक सौ तीनवां संविधान संशोधन आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों को आरक्षण यानी ई डब्ल्यू एस, बिल्कुल सही। एक सौ चारवां संविधान संशोधन तीन तलाक, बिल्कुल गलत, यही हमारा आंसर है। एक सौ चारवां संविधान संशोधन तीन तलाक से नहीं है। एक सौ चारवां संविधान संशोधन एस सी एस टी आरक्षण को दस साल के लिए बढ़ाया गया है, उससे संबंधित है, ठीक है। और आंग्ल भारतीयों का जो आरक्षण था उसको खत्म किया गया, तो एक सौ चारवां यहाँ पे गलत है। दसवां प्रश्न है, एक सौ पाँचवें संविधान संशोधन अधिनियम का संबंध किससे है? एक सौ पाँचवें, ये सबसे नया है संविधान संशोधन, इसको आप याद कर लें। एक सौ पाँचवें संविधान संशोधन का जो संबंध है वो है सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े वर्गों की पहचान करने से। राज्यों को ये शक्ति प्रदान की गई है कि सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े वर्गों की पहचान करें राज्य, उनको ये पावर दी गई है एक सौ पाँचवें संविधान संशोधन अधिनियम 2021 द्वारा, ठीक है। ग्यारहवां है, बानवें संविधान संशोधन अधिनियम 2003 द्वारा कौन-कौन सी भाषाएँ जोड़ी गई? तो यहाँ पे ऑप्शन में क्या क्या दिया है? बोडो, डोगरी, मैथिली, संथाली। इनमें से कौन-कौन सी भाषा जो हमारी अनुसूची है उसमें जोड़ी गई हैं बानवें संविधान संशोधन अधिनियम 2003 द्वारा? तो पहली, दूसरी, दूसरी, तीसरी, पहली, दूसरी और तीसरी, या चारों। तो इसमें आंसर में क्या है? चारों बिल्कुल सही हैं। इसको आप ऐसे याद कर सकते हैं, बोडो मैस, बोडो मैस, बोडो मैस, बोडो, डोंगरी, मैथिली, संथाली, चार भाषाएँ बानवें संविधान संशोधन अधिनियम 2003 द्वारा जोड़ी गई। और इस तरह हमारी जो आठवीं अनुसूची है उसमें 22 भाषाएँ हो गई, ठीक है। सहकारी समितियों से संबंधित, सहकारी समितियों से संबंधित नया भाग नौखा संविधान में किस संशोधन द्वारा जोड़ा गया? नौखा किस संशोधन द्वारा जोड़ा गया था? तो इसका जो आंसर है वो है सत्तानवेवां संविधान संशोधन 2011। ये भी बहुत अच्छा प्रश्न है। सत्तानवेवां संविधान संशोधन 2011 द्वारा सहकारी समितियों से संबंधित भाग नौ खा जोड़ा गया, ठीक है।
तेरहवां प्रश्न है, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा लोकसभा एवं विधानसभा चुनाव में मतदान की उम्र 21 से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई? ये भी बहुत ही फेमस प्रश्न है और ये बहुत बार इस पे प्रश्न आ चुका है और इसका आंसर है इकसठवां संविधान संशोधन अधिनियम। इकसठवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ नवासी द्वारा लोकसभा विधानसभा में चुनाव मतदान करने की उम्र 21 से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई थी। ये भी प्रश्न, चौदहवां प्रश्न भी पीसीएस में पूछा गया है, यूपी पीएससी ने पूछा है। हिंदी भाषा में संविधान का प्राधिकृत पाठ उपलब्ध कराया गया और संविधान के हिंदी पाठ समान विधि मान्यता प्रदान की गई किस संशोधन द्वारा? तो उसका आंसर है यहाँ पर अट्ठावनवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ सत्तासी। अट्ठावनवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ सत्तासी हिंदी भाषा का प्राधिकृत पाठ के बारे में ये फेमस है, प्रसिद्ध है। पंद्रहवां प्रश्न है, किस संविधान संशोधन द्वारा केंद्रीय मंत्री परिषद में प्रधानमंत्री समेत मंत्रियों की अधिकतम संख्या लोकसभा की कुल सदस्य संख्या के पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं रखने का प्रावधान किया गया है? यह प्रश्न भी बहुत इंपॉर्टेंट है और कई बार आ चुका है, अच्छा प्रश्न है। इसका आंसर है इक्यावनवां संविधान संशोधन अधिनियम 2003। इक्यावनवें संविधान, इक्यावनवें संविधान संशोधन अधिनियम 2003 द्वारा प्रावधान है कि केंद्र में प्रधानमंत्री समेत मंत्रियों की अधिकतम संख्या लोकसभा की कुल सदस्य संख्या के 15% से अधिक नहीं होगी। ठीक है, और राज्यों में क्या है, राज्यों में मुख्यमंत्री समेत मंत्रियों की अधिकतम संख्या विधानसभा की कुल सदस्य संख्या के 15% से अधिक नहीं होगी, किंतु राज्यों में मुख्यमंत्री समेत मंत्रियों की न्यूनतम संख्या 12 से कम नहीं होगी, ये भी रखा गया है। ठीक है, न्यूनतम संख्या मुख्यमंत्री समेत मंत्रियों की 12 होगी। ठीक है, सोलह प्रश्न है, सातवां संविधान संशोधन अधिनियम 1956 द्वारा कौन सा प्रावधान संशोधित नहीं किया गया है? तो सातवां संविधान जो अधिनियम 1956 आया था उसमें कौन सा प्रावधान नहीं था? राज्यों के चार वर्गों को समाप्त कर चौदह राज्यों और छह केंद्र शासित प्रदेशों की स्वीकृति बिल्कुल था। दो या दो से अधिक राज्यों के बीच सामूहिक न्यायालय की स्थापना बिल्कुल ये भी किया गया था। उच्च न्यायालय में अतिरिक्त न्यायाधीश एवं कार्यकारी न्यायाधीश की नियुक्ति बिल्कुल ये भी किया गया था। ऑप्शन नंबर डी गलत है, ये भूमि सुधार एवं न्यायिक समीक्षा से जुड़े कानून को नौवीं अनुसूची में जोड़ना ये सातवें संविधान संशोधन का नहीं था, ये कार्य किया गया था पहले संविधान संशोधन द्वारा, प्रथम संविधान संशोधन द्वारा भूमि सुधार न्यायिक समीक्षा से जुड़े कानून को नौवीं अनुसूची में जोड़ा गया था। तो ये हमारा आंसर हो गया। ठीक है, सत्रहवां प्रश्न है, संविधान संशोधन की प्रक्रिया भारतीय संविधान में कहाँ से ली गई है? तो संविधान संशोधन की प्रक्रिया ली गई है दक्षिण अफ्रीका से। ठीक है, दक्षिण अफ्रीका से। संयुक्त राज्य अमेरिका से बहुत सारी चीज़ें ली गई, मूल अधिकार लिए गए हैं, मूल कर्तव्य रूस से लिए गए हैं, फ्रांस से गणराज्य की भावना ली गई है। ठीक है, अठारहवां प्रश्न है, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा राष्ट्रपति को संवैधानिक संशोधन विधेयक पर मंजूरी देने के लिए बाध्य किया गया? संशोधन विधेयक पर राष्ट्रपति बाध्य है अपनी सहमति देने के लिए। ठीक है, तो इसमें आंसर क्या होगा? चौबीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर। चौबीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर द्वारा राष्ट्रपति को संवैधानिक संशोधन विधेयक पर मंजूरी देने के लिए बाध्य किया गया। ठीक है, उन्नीसवां प्रश्न है, किस संविधान संशोधन अधिनियम को दल बदल विरोधी विधि के रूप में जाना जाता है? तो दल बदल विरोधी विधि के रूप में जाना जाता है आपका बावनवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पचासी, बावनवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पचासी को। ठीक है, अच्छा प्रश्न है, कई बार ये आ चुका है। निम्नलिखित में से कौन सा संविधान संशोधन चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर से संबंधित नहीं है? तो चौवालीसवें संविधान संशोधन में जो प्रावधान किए गए थे उनमें से इन ऑप्शन में से क्या नहीं था? लोकसभा एवं राज्य विधानमंडल का कार्यकाल पाँच वर्ष रखा गया, बिल्कुल सही। जो बयालीसवें संविधान संशोधन में इनका कार्यकाल छः वर्ष कर दिया गया था, उसे चौवालीसवें संविधान संशोधन में फिर से पाँच वर्ष रखा गया। राष्ट्रपति केवल कैबिनेट की लिखित सिफारिश पर सिफारिश पर ही आपातकाल घोषणा कर सकता है, बिल्कुल सही। संपत्ति के अधिकार को समाप्त कर दिया गया, उसे केवल विधिक अधिकार बनाया गया, बिल्कुल सही। त्रिपुरा में स्वायत्त जिला परिषद को संवैधानिक मंजूरी दी गई, बिल्कुल गलत। जो त्रिपुरा में जिला परिषद को संवैधानिक मंजूरी दी गई वो दी गई थी उन उनचासवें संविधान संशोधन द्वारा। ठीक है, तो ये हमारा आंसर है। तो ये प्रश्न थे, अच्छे प्रश्न हैं, आप इसको समझ लें, देख लें, प्रैक्टिस करते रहें, पढ़ते रहें, खुश रहें। Thank you.